I am Sarina. Welcome to my food expert channel. You will get instant result from my grandma's simple, practical and guaranteed totkas. अगर आप भी रोज़ाना ये सोचते हैं कि आज क्या पकाएं, वही सब्जियां खा खा के बोर हो गए हैं, तो आज मैं आपको एक नई सब्ज़ी के बारे में बताऊंगी। इस सब्ज़ी को आपने बाज़ारों में तो देखा होगा, लेकिन आप में से बहुत कम लोगों ने इसे खाया होगा। इसे खाने के बेशुमार फ़ायदे हैं, लेकिन अगर आपने इसे खाते या पकाते वक्त ये एक काम कर लिया तो ये आपके लिए हद से ज़्यादा नुकसानदेह साबित हो सकती है। तो वो कौन सा काम है जो आपने नहीं करना, ये मैं आपको आगे चल के बताती हूँ। तो आज मैं आपको lotus root यानी कि भे के बारे में बताऊंगी। इसे भे, कमल ककड़ी और कमल की जड़ भी कहा जाता है। जो लोग इसके बारे में कुछ नहीं जानते वो मेरी ये वीडियो देखने के बाद इसे ज़रूर पकाएंगे भी और खाएंगे भी, और हफ्ते में एक बार इसे लाजमी बनाएंगे, ये मेरी गारंटी है, क्योंकि इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। तो मैं आपको सबसे पहले इसके बहुत सारे फ़ायदे ही बता देती हूँ। अगर आपको खून की कमी है तो आपको ये लाजमी खानी चाहिए या फिर इसका सूप बनाकर पीना चाहिए। और अगर आपके जिस्म में पानी की कमी है तो आपको ये ज़रूर खानी चाहिए, क्योंकि ये पानी के अंदर ही पैदा होती है या बनती है, इसलिए इसमें बहुत ज़्यादा पानी होता है और इससे आपको ज़्यादा गर्मी नहीं लगती। और अगर हर वक्त आपके हाजमे में गड़बड़ रहती है तो आपको ये ज़रूर खानी चाहिए। एक दफ़ा इसे खाएं और फिर बताएं। और शुगर के मरीज़ों को तो ये लाजमी खानी चाहिए, क्योंकि ये थोड़ी सी फीकी होती है, इसलिए ये हाई शुगर को थोड़ा कम कर देती है। लेकिन अगर आपकी शुगर लो रहती है तो आपको ये नहीं खानी चाहिए। और ये कार्डियोवैस्कुलर वालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, जिसमें ये दिल, शरियानियों वगैरह के लिए अच्छी होती है, क्योंकि इसमें थोड़ी थोड़ी सी लेस या रेशे होते हैं जो कि दिल की सेहत के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हैं। और अगर आप अपना वज़न कम करना चाहते हैं तो इंतज़ार किस बात का, इसे अभी अपने घर में ला के सलाद के तौर पर खाएं। और इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि अगर आपके बच्चे बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ा सा रह रहे हैं या उन्हें बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है, उन्हें कहीं पे भी ध्यान नहीं लग रहा, फोकस नहीं हो रहा, तो आप अपने बच्चों को ये ज़रूर खिलाएं। इससे उनका चिड़चिड़ापन बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा और वो बिल्कुल फ्रेश रहेंगे। लेकिन बच्चे तो हेल्दी चीज़ें खाते नहीं हैं, इसलिए आप इसे चिप्स बना के या फिर इसके पकोड़े बना के उन्हें दे सकते हैं, जिससे वो इसका फ़ायदा भी हासिल कर सकें और इसका टेस्ट भी इंजॉय कर सकें।
और अगर इसका पाउडर यूज़ किया जाए या इसे वैसे ही खाया जाए तो ये आपको लू यानी कि गर्मी से भी बचाती है। अगर सख्त गर्मी है तो आपको ये ज़रूर खानी चाहिए। और इसका सीज़न अप्रैल से लेकर सितंबर तक का होता है। इस सीज़न में अगर आप इसे खाएं तो ये आपको ज़्यादा फ़ायदा देगी। अब मैं आपको बताती हूँ कि वो कौन सा काम है जो आपने इसे खाते या पकाते वक्त नहीं करना। वो काम ये है कि आपने इसे हमेशा छील कर खाना है। अगर आप इसे छील कर नहीं खाते तो इसके अंदर कुछ जहरीले टॉक्सिन्स हो सकते हैं जिसकी वजह से ये आपको नुकसान देंगे। आपने इसे हमेशा छील कर और उबाल कर खाना है। अगर आप इसे सलाद के तौर पर भी खा रहे हैं तो भी आपने इसे उबाल कर फिर खाना है और अगर आप खाने वगैरह के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं तो भी कोशिश करें इसे थोड़ा सा उबाल लें। इससे ये थोड़ी सी नरम भी हो जाती है, इसके न्यूट्रिएंट्स और ज़्यादा बढ़ जाते हैं और इससे आपको ज़्यादा फ़ायदा हासिल होता है। लेकिन अगर आप behaee को काट के रखते हैं, अगर आप इसे थोड़ी देर के लिए छील के काट के रख दें तो इसका कलर थोड़ा सा चेंज होने लग जाता है, यानी कि ब्लू या थोड़ा सा काला सा होने लग जाता है। तो इसके लिए आपने बिल्कुल भी परेशान नहीं होना, बल्कि आपने इसे पानी के अंदर रखना है और आप पानी के अंदर थोड़ा सा सिरका डाल दें जिससे इसका कलर चेंज ना हो। इसमें पॉलीफेनॉल्स नाम का केमिकल होता है जो कि ब्लड प्रेशर के लिए, हार्ट अटैक वालों के लिए और शुगर वालों के लिए बहुत अच्छा होता है। और इसी पॉलीफेनॉल्स नाम के केमिकल की वजह से ये ब्लू सी होने लग जाती है। जैसे कि आलू और सेब को हम लोग काट के रख दें या फिर थोड़ा सा खा के रख दें तो वो भी इस तरह से काले होने लग जाते हैं। अब अगर इसकी टेस्ट की बात करें तो इसका टेस्ट थोड़ा फीका सा होता है। इसका बहुत ज़्यादा टेस्ट या बहुत ज़्यादा खुशबू नहीं होती, बल्कि इसका फीका सा टेस्ट होता है। लेकिन ये खाने में बहुत ज़्यादा क्रंची और मज़े की होती है। और आपने जब भी behaee खरीदनी है दुकानों से तो आपने हमेशा देखना है कि वो behaee थोड़ी सी कड़क हो। अगर वो थोड़ी सी भी ढीली है, कहीं से थोड़ी सी ढीली है तो या फिर जैसे अंदर से नरम हो गई है तो आपने वो behaee नहीं लेनी क्योंकि वो ख़राब होगी और उसका आपको बिल्कुल भी फ़ायदा नहीं होगा। बल्कि आपने ऐसी behaee लेनी है जो कि बिल्कुल सख्त हो, हार्ड हो और क्रंची हो। Behaee से बहुत मज़े मज़े की डिशेस बनाई जाती हैं, जिसे sindhi beh chaat, Sindhi भुगल beh, Sindhi beh चॉप, पालक beh की सब्ज़ी, beh कढ़ाई, सिंधी beh आलू वाली वड़ी और इसके अलावा इसका सूप बनाया जाता है, इसके पकोड़े बनाए जाते हैं और इससे चिप्स भी बनाई जाती है जो कि बहुत ज़्यादा मज़े की होती है। Behaee की दो तरह की किस्म होती हैं, एक में सात सुराख होते हैं यानी कि सेवन होल्स होते हैं और एक में नौ सुराख होते हैं। और जो सात सुराख वाली behaee होती है वो ज़्यादातर सूप बनाने के लिए या फिर इसके पाउडर बनाने के लिए इस्तेमाल की जाती है और जिसमें नौ सुराख होते हैं वो आमतौर पर फ्राई करने के लिए या फिर पकाने के लिए इस्तेमाल की जाती है।
क्या आपने भी कभी behaee खाई है? अगर खाई है तो हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। और अगर आप behaee के बारे में और ज़्यादा नॉलेज जानना चाहते हैं और ज़्यादा इसके बारे में अच्छे से जानना चाहते हैं तो आप हमारी ये वाली वीडियो देख लें। इसमें आपको कमल ककड़ी behaee के बारे में और बहुत सी मालूमात दी गई है। Thank you for watching.